नमस्कार, capital TV uttar pradesh देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं शिवानी पांडे। इस समय सबकी नजरें यूपी में 10 सीटों पर होने वाले Rajyasabha चुनावों पर है। इसकी सबसे बड़ी वजह Jayant Chaudhary और उनकी पार्टी RLD है, जो अब सपा से दूर और एनडीए के कुनबे में तकरीबन शामिल हो चुकी है। ऐसे में सवाल ये है कि अगर RLD के साथ BJP आती है तो Rajyasabha चुनाव पर क्या फर्क पड़ेगा। तो चलिए आपको इससे जुड़ी पूरी खबर इस रिपोर्ट में बताते हैं।
उत्तर प्रदेश में 10 सीटों पर Rajyasabha का चुनाव होने वाला है, जिसकी तैयारी भी तेज है, लेकिन इसका मुकाबला देखने लायक है क्योंकि इसकी वजह है Jayant Chaudhary और उनकी पार्टी RLD, जो अब अखिलेश यादव से दूरी बनाए हुए हैं और एनडीए में तकरीबन शामिल हो चुके हैं। अगर RLD BJP में शामिल हो जाएगी तो अखिलेश यादव का राह आसान नहीं है। इसका सीधा फर्क Rajyasabha चुनाव पर पड़ेगा, क्योंकि RLD के पास 9 विधायक हैं जो पहले सपा के खाते में जाने थे, लेकिन अब जाएंगे एनडीए के खाते में। Rajyasabha चुनाव में एक एक वोट महत्वपूर्ण होता है। तो चलिए आपको आसान भाषा में पूरी जानकारी बताते हैं। यूपी में विधानसभा सीटों की संख्या 403 है, लेकिन कुछ सीटें खाली होने की वजह से वर्तमान में विधानसभा सदस्यों की संख्या 399 है। विधानसभा का चुनाव भी गणित के फॉर्मूले के आधार पर होता है, तो अगर उस फॉर्मूले को देखा जाए तो नतीजा 37 आता है। इसका मतलब हुआ यूपी से Rajyasabha जाने वाले एक उम्मीदवार के पास कम से कम 37 वोट होने चाहिए। इसके मुताबिक भाजपा गठबंधन 7 और सपा गठबंधन 3 सीटें जीत सकती है। आपको जानकारी के लिए बता दें कि यूपी में विपक्षी गठबंधन के पास 119 विधायक हैं। ऐसे में RLD के BJP में शामिल होने की वजह से विपक्षी गठबंधन के पास सिर्फ 110 विधायक बचेंगे और 3 Rajyasabha सदस्यों को जिताने के लिए 37 से गुणा करने पर अखिलेश यादव को सीटें चाहिए 111। ऐसे में सपा के पास पहले ही एक वोट कम है। अब RLD के एनडीए के साथ आने के बाद एनडीए गठबंधन के पास वोटों की संख्या 286 हो जाती है। आपको बता दें कि एनडीए गठबंधन में 288 विधायक में दो सौ बावन BJP, अपना दल एस के पास 13, निषाद पार्टी के पास 6, सुबह सपा के पास भी 6 और RLD के 9, जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के पास 2। हालांकि राजा भैया की पार्टी एनडीए का हिस्सा नहीं है, मगर कयास है कि वोट BJP को जाएगा।
जबकि इंडिया विपक्षी गठबंधन में 110 में सपा के पास 108, कांग्रेस के पास दो ही विधायक हैं। अब सारी बात यहां आकर अटक जाती है कि क्या BJP अपना आठवां प्रत्याशी उतारेगी, क्योंकि अब तक तो प्रत्याशी घोषित ही नहीं हुआ। हालांकि 2018 में हुए Rajyasabha चुनाव में BJP ऐसा कर चुकी है। तब अनिल अग्रवाल ने निर्दलीय नामांकन किया था, BJP ने उनका समर्थन कर दिया था। तब बसपा उम्मीदवार भीमराव अंबेडकर चुनाव हार गए थे। आपको बता दें कि इस बार Rajyasabha के चुनाव 27 फरवरी को होने हैं। नामांकन की प्रक्रिया 15 फरवरी तक चलेगी, तो तब तक ही साफ हो जाएगा कि BJP का कोई आठवां खिलाड़ी होगा या नहीं।
तो देखा आपने कि अगर Jayant Chaudhary BJP में शामिल होते हैं तो कुल मिलाकर सपा के लिए राह आसान नहीं होने वाली है। इसका फैसला भी जल्द ही Rajyasabha चुनाव के पहले Jayant Chaudhary कर देंगे कि विपक्षी गठबंधन के साथ आते हैं या एनडीए गठबंधन का हिस्सा बनते हैं। खैर, ये तो देखने वाली बात होगी। इस खबर में फिलहाल अभी के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।